भारत जोडो नियाय यात्रा आज 35 दिन काशी पहुची यात्रा का नेत्रित्व कर रहे कॉंग्रस नेतार राहूल गांदी ने यात्रा के दोरान केंद्र की सरकार को जम कर घेरा भारत जोडो न्याय आत्रा का पार टू मेघले से शुरू होकर काशी होते वे गुजरात तक जाएगा राहूल गांदी ने बकायदा काशी विश्वनाद धाम में दर्शन पूजन कर गदोलिया पर आम जन्मानस को संबोधित भी किया इस दोरान राहूल गांदी ने युवाओं से सीधे समबाद करते हुए बिरुजगारी और महंगाई पर बात की कॉंग्रिस नेता राहूल गांदी ने बताया कि काशी विश्वनाद से आश्रवाद लेने और मा गंगा को प्रणाम करने काशी आया हूँ भारत जोडो न्याय आत्रा गदौलिया से निकल कर मडवाडी के रास्ते भधोई को जाई इस मौके पर कॉंग्रिस नेता जैराम रमेश ने क्या कुछ कहा आई आपको सुनवाते हैं आज 35 जिन है भारत जोडो न्याय आत्रा का इसकी शुरुआद 15 सेनवरी को अनिपूर से हुआ था आज हम एतिहासिक सांस्कतित मगरी वारानसी पहुंचे हैं आज सुबह करीब सबा 9 बजे शुरू होगा भारत जोडो न्याय आत्रा राहुल जी काशी विश्वनाद मंदिर भी जाएंगे करीब 10 बजे इसके बाद एक जन्सभा को संबोजित करेंगे और बोपहर दो बजे के बाद हम फिर से शुरू करेंगे और भदोई में आज राप के रुखेंगे इस बीच इस बीच मंदिर के दर्शन के बाद राहुल जी पारणासी के बुंकरों से गांधिवादी संस्थाओं से इन पर मोधी सरकार द्वारा आक्रमण हो रहा है और प्रियेच्चू के पिज्यार्थियों से अलग से मुलाकात भी करेंगे आपको बता दे भारत जोडो नाय आत्रा में इंडिया गट बंदन के नेता भी शामिल रहे यात्रा में शामिल होने आए आम लोगों ने बताया कि राहुल गांधी को हम सभी 2024 के लोगसवा चुनाओं में जिता कर प्रधान मंत्री के रूप में देखना चाहते हैं ऐसे में सहारा समय समवाद्दाता भिशेक सिंग ने लोगों से बाचीत की और उनकी राय जानी देखे उनकी ये खास रिपोर्ट पहले दचिण से उत्तर अब पूरव से पश्यम की तरफ यानी की गुजराज से चलकर यात्रा वाराणसी पहुच चुकी है और 1627 किलोमेटर की यात्रा करने के बाद वाराणसी में पहुच चुकी है भाराणसी जोड़ो नयाय यात्रा राहूल गांदी के नेतित्ति में चल लगी है और यह इस वक्त यात्रा परेट कोड़ी से गुजरी जो एक मुस्लिम बहुल लिलाका है और आप तस्पीरों देख सकते कि इतनी भारी संख्या में लोग स्वागत करने के लिए पहुचे साथ इसाथ इसाथ इंडी गडबंधन के लोग भी इस यात्रा में सामिल है प्रदिस सरकार शपा सरकार में मंत्री रहे सुरेंद्ट पटेल विस में सामिल है साथ इसाथ जो नेता है साथ इसाथ उनके अलवां जो तमाम जो गडबंधन के शयोगी हैं वह भी सामिल है हमारे साथ कुछ अस्थानिये लोग हैं उनसे बात करते हैं कितना सफल रहा यह यात्रा यह यात्रा पूरा हंडेट परसंट सफल है नोजवानों की हम बाबा विस्तुनात मा गंगा मैया को मैं पढाम करता हूं सारे जितने हमारे हैं कि हमारे नोजवानों के दिलों के धरकं माननी राउल गांधी जी का कारिक्रम लगा इसके लिए तहे दिल से अगले सिस्नतित को हम बढ़ाई देते हैं कि जो नोजवान पकवडा तलेगा वो नोजवान खेला होब इसका मतलब क्या है बुणको के साथ खेला दिखा रहे हैं अब धर्म के नाम पर आज भी चल भाए अब ऐसा नहीं चलेगा कितरा सफल रहा यहां यह यहां भी जा रहा है लोग बिन बुलाएं लोग आ रहे हैं लोगों का एक समर्था नों के साथ भारी हुजूम चल ला है जहां लोगों के उमीद थी पिछले नौ सालों में जो दस्वा साल खतम ने जा रहा कि एक अच्छी रूप रेखा बनेगी जहां पे देश का नोजवान नोगरी पाके खु रुपते जा रहा है विक्रियां बंद हो गई है तो ब्योस्थाइन नहीं रहा गई है हर व्यक्ति परिशान भारी जन्समूई यात्रा के पीछे का करण यह है कि राहुल गांदी देश के उन धड़कनों में से एक हैं जो देश की यह जन्समूई वाराणशी में बता रही जो देखें सारे जन्समूई के लोग और हम लोग स्वागत करते हैं राहुल गांदी हमारे क्या हमारा देश के समध्र्प्रेंट में धड़कन है नौजवानों के मेला के पत्रकारों के किसानों के हमारे साथ इंडी गड़बंदन की स्योगिश सपा सरकार में पूरु मंत्री रहा है पडेल जी कितना बड़ा इतना जनसमर्धन और कैसे दिखते इसबुग जनसमर्थन यह देखिए आपार जन समर्थन आपको जो दिखाई दे रहा है ये जूट के खिलाप है ये अहिंकार के खिलाप है ये बेरोजगारी के खिलाप है ये किसानों की आमदनी जो दूना करने के लिए कहा था इन्होंने ये उसके खिलाप है ये MSP के पक्ष में है ये किसानों के हित में है और इस कभी सुखी नहीं रह सकता मैसेज क्या होगा बनारस से पिम के लिए मैसेज छूट को सब्सक्राइब करना है कि इसी का मैसेज रहेगा इंडीकेट बंदन के सेयोगी और सफा सरकार में मंत्री सुरेंद्र पठेल रहे हैं साथिसाथ भारी संख्या में लोगों का शम्मू है और जिनका कहना है कि इस बार वानारसी से भी खेला होने जारा आप देख सकते हैं कि हर तरफ जो चाहे वो बार चंसिखर की जो पार्टी के उसका जैभीम की जंडे हो या फिर कॉंगरिस के जंडे हो या फिर समाज के साथ अभी शेग